तो गाइस स्वागत है न्यू हेल्पिंग हैंड video में। तो आज की इस video में हम देखेंगे कैसे आप photoshop की मदद से passport size photo बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। तो मैंने एक से डेढ़ साल पहले ये video बनाया था जिसमें आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार दिया। उस video में आप में से ज़्यादातर व्यूअर्स ने कमेंट किया था फ्री में आप कैसे photoshop को इंस्टॉल कर सकते हैं, तो उसका भी सोल्यूशन आपको इस video में मिल जाएगा। video को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए देर किए बिना video को शुरू करते हैं।
तो guys passport size photo Photoshop में बनाना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो आपको जिस भी फोटो को passport size photo में कन्वर्ट करना है उसे आप अपने कंप्यूटर में डेस्कटॉप या किसी और लोकेशन में सेव कर लेंगे। फिर आप सिंपली photoshop को ओपन करेंगे। तो जैसे कि मेरा photoshop ओपन हो रहा है, आप कुछ देर वेट करेंगे तो photoshop ओपन होते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। तो इसमें आपको क्रिएट न्यू और नीचे ओपन का ऑप्शन मिलेगा। क्रिएट न्यू पे क्लिक करके आप नया पेज क्रिएट कर सकते हैं और ओपन पे क्लिक करके आप किसी फोटो को ओपन कर सकते हैं photoshop में। या अगर आपको ये ऑप्शन होम पेज पे ना दिखे तो आप ऊपर फाइल पे क्लिक करके ओपन व क्रिएट न्यू कर सकते हैं। तो ओपन पे क्लिक करके आपको जिस भी फोटो को photoshop में passport size photo बनाना है उसे ओपन कर लेंगे। तो जैसे कि मुझे इस फोटो को passport size photo बनाना है तो सबसे पहले हम इस फोटो को क्रॉप करेंगे। तो आपको नीचे क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप क्लिक करेंगे। फिर ऊपर आप इस जगह पर क्लिक करके विड्थ हाइट रेजुलेशन सेलेक्ट करेंगे और अपना फोटो का जितना भी विड्थ और हाइट रखना है आपको वो डाल देंगे। मतलब आपको जिस भी साइज का passport size photo बनाना है वो आप इस जगह पर डाल देंगे। फिर आप अपने फोटो को सही तरीके से क्रॉप कर लेंगे। तो जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ आप ध्यान से देखिए, आप सेम तरीके से अपने फोटो को क्रॉप करेंगे। तो जैसे कि मेरा फोटो थोड़ा सा झुका हुआ है तो इसे सीधा करने के लिए माउस को आप इस तरीके से लेके आएंगे। आपके सामने ऐसा सिंबल ओपन होके आएगा। फिर आप इसे क्लिक करके घुमाएंगे तो आपका फोटो घूम जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए किस तरीके से मैं फोटो को घुमा रहा हूँ। तो सही से आप अपने फोटो को क्रॉप करके फिर एंटर प्रेस करेंगे तो आपका फोटो क्रॉप हो जाएगा। अब हमें इस फोटो में कलर एडजस्टमेंट करना होगा, जिसके लिए आप इमेज पे क्लिक करेंगे, एडजस्टमेंट में जाएंगे, एडजस्टमेंट पे आपको कर्व का ऑप्शन मिलेगा जिसमें क्लिक करेंगे। तो इसका शॉर्टकट है कंट्रोल एम। फिर आपके सामने कर्व्स का ऑप्शन ओपन होके आएगा। इसमें आप इस लाइन पे क्लिक करके अपना ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से ब्राइटनेस को एडजस्ट कर लेंगे। अगर आपके इमेज में ब्राइटनेस ज़्यादा है तो उसे कम कर देंगे और अगर ब्राइटनेस कम है तो उसे ज़्यादा करके ओके पे क्लिक करेंगे। फिर से इमेज के सेक्शन पे जाएंगे, एडजस्टमेंट पे जाएंगे और नीचे आपको सेचुरेशन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें क्लिक करेंगे। फिर अपना सेचुरेशन लेवल को कम ज़्यादा करके देख लेंगे कौन सा आपके फोटो के साथ सूट कर रहा है और कौन सा अच्छा लग रहा है। अपने हिसाब से सेचुरेशन एडजस्टमेंट करने के बाद सिंपली आप ओके करेंगे। अगर आपको आपके फोटो का स्किन टोन चेंज करना है, जैसे कि फ़ोटो को वाइट करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो स्किन टोन सही करने के लिए सबसे पहले आप अपना इमेज को जूम कर लेंगे। तो जूम करने के लिए आप कीबोर्ड पे कंट्रोल बटन दबाएंगे और प्लस बटन पे क्लिक करेंगे। कंट्रोल दबा के प्लस पे क्लिक करते आपका इमेज जूम होना शुरू हो जाएगा और आप कंट्रोल दबा के माइनस करेंगे तो जूम आउट होगा। तो आप अपना इमेज को जूम कर लेंगे। फिर आपको नीचे कलर पिकर टूल मिलेगा जिसे आप सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप अपने इमेज पे जहाँ पर सबसे बढ़िया स्किन टोन है वहाँ पर माउस लाएंगे और स्किन का कलर को पिक कर लेंगे। स्किन कलर पिक करने के बाद नीचे आपको ब्रश टूल मिलेगा जिसे आप सिलेक्ट करेंगे। फिर ऊपर आप इस जगह पर क्लिक करेंगे और अपना ब्रश का साइज सिलेक्ट कर लेंगे। नीचे आपको हार्डनेस मिलेगा, हार्डनेस को जीरो कर देंगे। फिर साइड में आपको ओपेसिटी का ऑप्शन मिलेगा जिसमें हंड्रेड होगा, आप इस जगह पर हंड्रेड को कट करके टेन लिख देंगे। फिर अपने माउस के कर्सर को अपने इमेज में लाके जहां जहां पर स्किन कलर है वहां पर इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे तो स्किन टोन अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए मैं किस तरीके से कर रहा हूँ, आप सेम तरीके से करेंगे और आप जितनी डिटेल में ये काम करेंगे आपका फोटो का क्वालिटी उतना ही बढ़िया होगा। तो एक बार स्किन टोन सही करने के बाद फिर से आप सिलेक्टर टूल को लेंगे और ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर से आप ब्रश टूल में आएंगे और अपने हेयर में और जहाँ जहाँ पर ब्लैक कलर है उस जगह पर ब्रश टूल से अप्लाई करेंगे तो आपका पिक्चर क्वालिटी और भी बढ़िया हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ब्रश टूल का यूज करके अपना इमेज का क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। अब इमेज को कंट्रोल माइनस दबा के जूम आउट कर देंगे। अब हमें इस इमेज का background रिमूव करना है, जिसके लिए सबसे पहले इमेज को जूम करेंगे। फिर आपको टूल बॉक्स में सिलेक्शन टूल मिलेगा जिसमें आप राइट क्लिक करके क्विक सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट कर लेंगे। ऊपर आपको क्विक सिलेक्शन टूल का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप इस जगह पर क्लिक करके अपना ब्रश साइज सिलेक्ट करेंगे। फिर इस तरीके से अपने background में आके क्लिक करेंगे तो background ऑटोमेटिक सिलेक्ट होना शुरू हो जाएगा। आप कुछ इस तरीके से अपना background को सिलेक्ट कर लेंगे। तो background सही से सिलेक्ट करने के बाद आप राइट क्लिक करेंगे और फीदर को टू पिक्सल में सेट कर देंगे। फिर आपको टूल बॉक्स पे नीचे कलर ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप नीचे वाले कलर पे सिलेक्ट करेंगे और आपको इमेज के background में जो भी कलर सेट करना है उस कलर को इस बॉक्स में से सिलेक्ट कर लेंगे। तो कलर सिलेक्ट करने के बाद आप कंट्रोल बटन दबाएंगे और बैक स्पेस बटन को प्रेस करेंगे। प्रेस करते आपका फोटो का background रिमूव होके आपने जो कलर सेट किया है वो ऑटोमेटिक पीछे सेट हो जाएगा। फिर आप अपने माउस में राइट क्लिक करेंगे और इस जगह पर डी सिलेक्ट कर देंगे। तो गाइस इस फोटो का background बहुत ही आसानी से photoshop में चेंज हो गया है, पर किसी किसी फोटो का background अगर मल्टी कलर background है तो चेंज करने में आपको थोड़ा समय लग सकता है और अगर आपको photoshop सही से नहीं आता है तो आपको background चेंज करने में थोड़ी दिक्कत भी हो सकता है। पर गाइस अगर आप चाहे तो विंडो की होम बिल्ड फीचर से किसी भी फोटो का background रिमूव करके background में आप किसी भी कलर को ऐड कर सकते हैं, वो भी जस्ट वन क्लिक में। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अगर आपको जानना है तो जिसके लिए मैंने video ऑलरेडी बना दिया है, video का लिंक आपको ऊपर आई बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। video को देख के आप बहुत ही आसानी से किसी भी फोटो का background जस्ट वन क्लिक में रिमूव कर सकते हैं। तो मैं पर्सनली उसी तरीके से फोटो का background रिमूव करके पहले background में कलर सेट कर लेता हूँ, फिर photoshop में आके passport size photo बनाता हूँ। इससे बहुत ही जल्दी passport size photo बन जाता है। तो दोस्तों मेरा passport size photo बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब अगर आपको इस फोटो को मल्टीपल कॉपी में प्रिंट करना है किसी पेज में सजा के, तो वो आप कैसे कर सकते हैं चलिए देख लेते हैं। जिसके लिए आप कंट्रोल एन बटन प्रेस करेंगे या ऊपर फाइल में जाके न्यू पे क्लिक करेंगे। न्यू करते आपके सामने न्यू डॉक्यूमेंट्स का पेज ओपन होके आएगा, जिसमें आप अपने हिसाब से पेज को कस्टमाइज करके डिजाइन कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें ए फोर साइज की पेज में passport size photo को प्रिंट करना है, जिसके लिए मैं ए फोर साइज पेज का विड्थ और हाइट डाल दूंगा। फिर नीचे आपको रेजुलेशन का ऑप्शन मिलेगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से समझिए। तो इस पेज का रेजुलेशन हमने 600 रखा है, तो ये आप याद रखिए। फिर आप नीचे क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट करते ही photoshop में ए फोर साइज का पेज बन गया है। अब हमें इस passport size photo को ये मूव टूल को सिलेक्ट करके ऐसे डायरेक्ट करके इस ए फोर साइज के पेज में लाना है। पर गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने जिस साइज में passport size photo को रेडी किया था उस साइज में ए फोर पेज में passport size photo नहीं आया है। तो ये क्यों हुआ, तो ये आपके साथ भी हो सकता है। तो ये क्यों होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जिसके लिए आप अपने passport size photo की टाइटल बार में क्लिक करेंगे और इमेज साइज पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं इमेज साइज हमारा चेंज हो गया है और रेजुलेशन भी सेम नहीं है। तो हमें इस जगह पर इमेज साइज को सही करना होगा, जिसके लिए सबसे पहले आप रेजुलेशन 600 रख देंगे। मतलब आपने ए फोर साइज में जो भी रेजुलेशन रखा है आपको इस फोटो में भी सेम रेजुलेशन रखना होगा। फिर विड्थ और हाइट में हमें 2.9 बाई 3.9 चाहिए, वो मैं लिख दूंगा और ओके करूंगा। इस तरीके से आप अपने इमेज साइज को सही कर सकते हैं। इमेज साइज को सही करने के बाद फिर से आप मूव टूल को सिलेक्ट करके इस तरीके से डायरेक्ट करके ए फोर साइज के पेज में लाएंगे तो आपका फोटो परफेक्ट साइज में मूव होगा। अब आप कंट्रोल प्लस बटन प्रेस करके पेज को थोड़ा जूम कर लेंगे। अब हमें फोटो में बॉर्डर ऐड करना होगा, जिसके लिए आप फोटो का लेयर सिलेक्ट करेंगे, फिर एडिट पे जाएंगे। एडिट में आपको स्ट्रोक का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें क्लिक करेंगे। फिर आपको जितने भी पिक्सल का बॉर्डर ऐड करना है वो आप डाल देंगे, जैसे कि 2 या 3 सही होता है। फिर नीचे आपको कलर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको जिस भी कलर का बॉर्डर चाहिए वो आप सिलेक्ट कर लेंगे, फिर ओके करेंगे। ओके करते ही आपके फोटो में बॉर्डर ऐड हो जाएगा। बॉर्डर ऐड करने के बाद पेज को आप थोड़ा सा और जूम करेंगे और इस फोटो को बिल्कुल सही जगह पर प्लेस कर देंगे। आप पेज की एक साइड में फोटो को सेट करेंगे और दोनों तरफ थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ देंगे, प्रिंट करते समय फोटो कटे ना इसलिए। फिर आप कीबोर्ड में अल्ट बटन दबाएंगे। अल्ट बटन दबाते ही आपके सामने ऐसा एरो बन के आएगा। फिर आप अपने माउस से इस फोटो को ड्रैग करेंगे तो फोटो का डुप्लीकेट बन जाएगा। तो आप अल्ट बटन दबा के इस तरीके से जितने भी कॉपी आपको चाहिए उतना कॉपी आप डुप्लीकेट कर लेंगे। फिर एक लाइन में आपका जितना भी फोटो सेट हुआ है अगर आप चाहे प्रिंट कर सकते हैं, और अगर आपको और भी फोटो कॉपी चाहिए तो आपको ऊपर का सब लेयर को एक लेयर में कन्वर्ट करना होगा, जिसके लिए आप इस लेयर ऑप्शन में पहला लेयर को सिलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस ई बटन दबाएंगे। कंट्रोल ई करते ही एक एक करके सब लेयर एक साथ मर्ज हो जाएगा। फिर से आप अल्ट बटन दबा के इसे नीचे डायरेक्ट करेंगे तो आपका ऊपर का लेयर का डुप्लीकेट लेयर बन जाएगा। इस तरीके से अल्ट दबा के आप जितना चाहे उतना लेयर बना सकते हैं। तो आपको जितना फोटोकॉपी चाहिए उतना बना के आप photoshop से डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं, जिसके लिए आप कंट्रोल पी दबाएंगे, आपके सामने photoshop प्रिंटर सेटिंग ओपन होके आ जाएगा, जिसमें आप अपना प्रिंटर को सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको प्रिंटर सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे। प्रिंटर सेटिंग में सबसे पहले आप फोटो प्रिंटिंग को सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको मीडिया टाइप मिलेगा, जिसमें आप फोटो पेपर सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको प्रिंट क्वालिटी में हाई और स्टैंडर्ड का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप हाई सिलेक्ट करेंगे। फिर प्रिंटर पेज साइज का ऑप्शन आपको मिलेगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें आपने जो साइज का पेज लिया है वही साइज जगह पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमने ए फोर साइज में अपना फोटो को तैयार किया है, इसलिए मैं ए फोर साइज सिलेक्ट करूंगा। फिर आप नीचे ओके पर क्लिक करेंगे और प्रिंट पे क्लिक करते आपका प्रिंटिंग स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आपको इस फोटोकॉपी को पीडीएफ में कन्वर्ट करके सेव करके रखना है, जिसके लिए आप फाइल में क्लिक करेंगे, सेव एज पे क्लिक करेंगे, सेव ऑन योर कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे। फिर जिस भी लोकेशन पे आपको फोटो रखना है वो सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको फाइल नेम और सेव एज टाइप का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको फाइल का जो भी नाम रखना है वो आप डाल देंगे। नीचे सेव एज टाइप पे आप photoshop पीडीएफ को सिलेक्ट करेंगे और सेव कर देंगे, तो आपका फोटो पीडीएफ में सेव हो जाएगा। और गाइस अगर आपको इस फोटो को पीएनजी या जेपीजी में सेव करना है, जिसके लिए आप फाइल में क्लिक करेंगे, नीचे आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप जाएंगे, जिसमें आप एक्सपोर्ट एज पे क्लिक करेंगे, आपके सामने न्यू विंडो ओपन होके आएगा। फिर साइड में आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको पीएनजी या जेपीजी किसमें आपको फोटो को सेव करना है और डाल देंगे और एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, आपका फोटो पीएनजी या जेपीजी में सेव हो जाएगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको photoshop फ्री में मिलेगा, जिसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, video को लाइक करेंगे और आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करेंगे। मैसेज करते मैं आपको photoshop डाउनलोड लिंक दे दूंगा, आप जिसमें क्लिक करके डायरेक्ट photoshop को डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस अगर आपको photoshop से रिलेटेड और कोई भी हेल्प चाहिए या passport size photo बनाने में और कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट पर या इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं जरूर से हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं आगे एक नए हेल्पिंग हैंड video के साथ। Thank you for watching my video guys, thank you.